औषधियों में विराजमान है नवदुर्गा। ब्रह्मा जी के दुर्गा कवच में वर्णित नौ दुर्गा नौ विशिष्ट औषधियों में विराजमान है। प्रथम शैलपुत्री हरर, कई प्रकार के रोगों में काम आने वाली औषधि हरर हिमावती है, जो देवी शैलपुत्री का ही एक रूप है। यह आयुर्वेद की प्रधान औषधि है। यह पथ्या, हरितिका, अमृता, हेमवती, चेतकी, कायस्थ और श्रेयसी सात प्रकार की होती है। ब्रह्मचारिणी <clears throat> ब्राह्मी ब्राह्मी आयु और यादाश्त बढ़ाकर रक्त विकारों को दूर कर स्वर को मधुर बनाती है, इसलिए इसे सरस्वती भी कहा जाता है। तीसरा चंद्रघंटा चंदूशूर, यह एक ऐसा पौधा है जो धनिये के समान है। यह औषधि मोटापा दूर करने में लाभप्रद है, इसलिए इसे चर्महंती भी कहते हैं। कुष्मांडा कुष्मांडा का माने पेठा, इस औषधि से पेठा मिठाई बनती है, इसलिए इस रूप को पेठा कहते हैं। इसे कुम्हरा भी कहते हैं, जो रक्त विकार दूर कर पेट को साफ करने में सहायक है। मानसिक रोगों में यह अमृत समान है। स्कंद माता अलसी, देवी स्कंद माता औषधि के रूप में अलसी में विद्यमान है। यह बात पित्त और कफ रोगों की नाशक औषधि है। कात्यायनी मोइया, देवी कात्यायनी को आयुर्वेद में कई नामों से जाना जाता है, जैसे अम्बा, अम्बालिका व अंबिका। इसके अलावा इन्हें मोइया भी कहते हैं। यह औषधि कफ, पित्त और गले के रोग का नाश करती है। कालरात्रि माने नागदौन, यह देवी नागदौन औषधि के रूप में जानी जाती है। यह सभी प्रकार के रोगों में लाभकारी और मन एवं मस्तिष्क के विकारों को दूर करने वाली औषधि है। महागौरी माने तुलसी, तुलसी सात प्रकार की होती है। सफेद तुलसी, काली तुलसी, मरुता, दौना, कुढेरक, अर्जक और खस्तपत्र। ये रक्त को साफ कर हृदय के रोगों का नाश करती है। और सिद्धिदात्री यानी कि शतावरी, दुर्गा का नौवा रूप सिद्धिदात्री है, जिसे नारायणी शतावरी कहते हैं। यह बल, बुद्धि एवं विवेक के लिए उपयोगी है। तो बोलिए जय माता दुर्गा।